हेलो फ्रेंड्स, मैं Sunit पाटिल आप सभी का फिर से एक बार द बिजनेस एनालिस्ट चैनल पे तहे दिल से स्वागत करता हूँ। हमने पिछले वीडियो में देखा कि हमारे घर से जो कुछ भी बिजनेस हम करना चाहते हैं वो हम कैसे कर सकते हैं और बहुत ही कम रिसोर्सेस में और बहुत ही कम लागत में हम ये बिज़नेस हम कर सकते हैं एंड उसका एक्सपांशन भी हम बहुत बढ़िया तरीके से कर सकते हैं। शुरुआत हमें करनी है बिज़नेस की, हमारे पास कम रिसोर्सेस है तो हम उसका जो स्टार्टिंग है वो हम अपने घर से भी कर सकते हैं। ऐसा ही एक बिज़नेस मॉडल है, उस बिज़नेस मॉडल के बारे में हमने जान लिया, that is cloud kitchen. Cloud kitchen का जो बिज़नेस मॉडल है, ऊपर आई बटन है, वहाँ पे मैं लिंक आपको दे दूंगा, वहाँ पे जाके क्लाउड किचन क्या होता है, वो बिज़नेस हम कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, उसकी इंफॉर्मेशन आप जुटा सकते हैं। दूसरा एक ऐसा बिजनेस है जो हम अपने घर से कर सकते हैं, उसका नाम है baby day care centre. Baby day care centre के बारे में तो आपने जाना ही होगा, आपको बहुत अच्छी तरह से नॉलेज उसका होगा, लेकिन हम इस वीडियो के माध्यम से ये बिज़नेस हम अपने घर से कैसे कर सकते हैं, इसका हम पूरी तरीके से जानकारी लेने की कोशिश यहाँ पे करेंगे। तो बेबी डे केयर सेंटर के बारे में आप जानते ही होंगे एंड बहुत सारे ऐसे माँ बाप हैं जो मेट्रो सिटीज़ में रहते हैं और वो मम्मी और पापा दोनों भी काम पे जाते हैं। उनको अपने बच्चों की परवरिश के लिए, अपने बच्चों को संभालने के लिए ऐसे कुछ यूनिट की, ऐसे कुछ डे केयर सेंटर की आवश्यकता होती है जो उनको अपने बच्चों को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे सके एंड वो भी डे केयर सेंटर जो है वो बहुत अच्छी तरह से उनके बच्चों की परवरिश कर सके और वो उनके ऊपर रिलाई कर सके। ऐसे डे केयर सेंटर की आवश्यकता बहुत बड़े पैमाने पे हमारे यहाँ पे मेट्रो सिटीज़ में लगती है। तो ये मेट्रो सिटीज़ में करने वाला ऐसा बिजनेस है जो हम अपने घर से कर सकते हैं। तो ये जो बिजनेस है ये खास तौर पे हम महिलाओं के लिए हम उसका रिकमेंडेशन करते हैं। तो ऐसी बहुत सारी महिलाएं इंडिया में है जो घर पे बैठ के कुछ करना चाहती है एंड अगर हमने पॉपुलेशन का डिवाइडेशन देखा तो वहाँ पे हमें मिल सकता है कि near about 50% population is in the terms of womens, right. तो वीमेन का अगर हमने सोचा और उनका इकोनॉमी में कंट्रीब्यूशन बहुत ही कम रहा है। There are so many social reasons and because of that social reasons they are not coming forward and they are not doing uh, their business और they are not, uh, they are not utilizing their uh, productive time. तो उनके लिए हमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ इंडिया में है। अगर वो सामने आती है तो इंडिया का इकोनॉमी जो है, इंडिया का इकोनॉमी नेक्स्ट लेवल पे जा सकता है। तो उनके लिए हम इस तरह के बिजनेस हम यहाँ पे सोच सकते हैं। बेबी डे केयर सेंटर का बिजनेस है और वो हम अपने घर से कर सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हम पूरी तरीके से जानकारी लेने की कोशिश यहाँ पे करेंगे। तो हम चार पॉइंट में इसका डिस्कशन करेंगे। कौन से चार पॉइंट है, तो स्किल्स कौन से कौन से आपके पास होनी चाहिए, उस स्किल्स की हम यहाँ पे बात करेंगे। दूसरा, what are the requirements to start up such kind of business. ये बिजनेस स्टार्ट करने के लिए आपके पास क्या-क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए उसकी भी हम जानकारी इस वीडियो के द्वारा ले सकते हैं। तीसरा है marketing strategy. You are starting business, so you should have a strong marketing strategy, then you can expand your business. And चौथा पॉइंट है एक्सपांशन ऑफ योर बिजनेस. हम अपने घर तक ही सीमित नहीं रहना चाहते, हम आपका बिजनेस जो है उसको एक्सपांड भी करना चाहते हैं, तो उसके एक्सपांशन प्लान के बारे में भी हम यहाँ पे जानने की कोशिश करेंगे। तो ये वीडियो जो है इसको आप अंत तक देखिएगा। तो चलो स्किल्स की बात करते हैं। आपको कौन से कौन से स्किल्स की रिक्वायरमेंट यहाँ पे इस बिजनेस के लिए होगी उसकी हम जानकारी यहाँ पे लेना चाहते हैं। Passion is the first skill which you required for any kind of business. आपको उस बिजनेस में पैशन होना चाहिए। Without passion you can not do a great thing in your life. तो आप कोई भी बिजनेस करना चाहते हो तो उसके बारे में आपको पैशन तो होना ही चाहिए। Without passion you can not do such type of business. तो आपकी पैशन है, आपको बच्चे पसंद है, उनको संभालना भी आपको अच्छा लगता है, तो that is good thing for such type of business. Next जो स्किल है उसकी हम यहाँ पे बात करते हैं तो वो है पेशेंस। बच्चे पसंद है, उनको संभालना भी आपको आता है, लेकिन बच्चे पसंद होना एंड उनको संभालना इसमें बहुत बड़ा डिफरेंस है। Why I am saying this, because बच्चे कब हमें पसंद होते हैं कि जब वो खेलते हैं, कूदते हैं, हंसते हैं, तभी हम उनको पसंद करते हैं। लेकिन अब जब वो हल्ला मचाते हैं, सभी तरीके के बच्चे उन टाइम पे बहुत ही डेंजरस लगते हैं, राइट और नॉट। बहुत बड़े पेरेंट्स अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो उनको पता है कि बच्चे जब रोते हैं, हल्ला मचाते हैं, जब वो हमारी बात नहीं मानते हैं, दे आल्सो कैन फ्रस्ट्रेट. तो इन सारी चीज़, इन सारे सिचुएशन में आपको बहुत बड़ा पेशेंस आपको रखना होगा। एंड आपके पास ये अगर पेशेंस है तो you are the only to do such type of business. ये सेकंड स्किल है which you required to start business, that is patience. Number तीसरा स्किल जो आपके पास होना चाहिए उसकी हम बात करते हैं मेंटेलिटी।
आपको बच्चों की मेंटेलिटी का ख्याल करना चाहिए, उनकी मेंटेलिटी आपको समझ लेनी चाहिए। आप उनकी मेंटेलिटी समझते हैं, वो क्या सोचते हैं, उनकी मानसिकता के ऊपर अगर आपका प्रभाव है तो आप ये बिज़नेस बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं। उनकी मानसिकता आप जान लेना चाहिए, कैसी उनकी मानसिकता है। वहाँ पे बहुत छोटे बच्चों से लेके आपको छः सात आठ साल के बच्चे भी आपके डे केयर सेंटर में आ सकते हैं। तो every group has different kind of need. छोटे बच्चों की कुछ अलग ज़रूरतें होती है, बड़े बच्चों की कुछ अलग ज़रूरतें होती है, जो बीच में वाले बच्चे हैं उनकी कुछ अलग ज़रूरतें होती है। तो you have to think about each and every group of children. आप ग्रुप वहाँ पे डाल सकते हैं एंड उन ग्रुप के माध्यम से आप छोटे बच्चों की ज़रूरतें क्या है, उनकी मानसिकता कैसे है। देखिए, अगर आप बच्चों को प्यार दे तो वापस में उनसे आपको भी प्यार वैसे ही मिलेगा। आप अगर जानते हैं कि बच्चों को कैसे प्यार देना है और उनसे बदले में कैसे आपके तरफ लगन, आपके तरफ अट्रैक्शन बढ़ाना है, अगर ये आप जानते हैं तो you are the only to start such kind of business. तो हमने यहाँ पे तीन स्किल्स की बात यहाँ पे की। एक तो पैशन होना चाहिए, दूसरा है पेशेंस एंड तीसरा है मेंटेलिटी ऑफ चिल्ड्रन। आपको मानसिकता उनकी समझ लेनी चाहिए। ये अगर आपके पास है तो you can start such type of business. चलो अभी मान लेते हैं कि आपके पास ये सारी चीज़ें हैं, ये सारे स्किल्स आपके पास है एंड अगर आपके पास ये स्किल्स नहीं है फिर भी आप ये बिजनेस करना चाहते हैं, so there are lots and lots of information on internet and with the help of that you can build up such type of skills, right. तब अब हम ये मान लेते हैं कि आपके पास ये सारी स्किल्स है, अभी आप बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, तो हम नेक्स्ट लेवल पे जाते हैं। दूसरा जो पॉइंट है उसके ऊपर हम डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो वहाँ पे हम रिक्वायरमेंट की बात आती है। What are the required things to start such type of business. हमें अपने घर से स्टार्ट करना है तो हमें उनका ख्याल करना चाहिए कि किन चीज़ों की आवश्यकता है। जो रिक्वायर्ड थिंग्स है, जो मैंडेटरी थिंग्स है, वो तो हमें लाने ही पड़ेगी, उनका हमें इंतज़ाम तो करना ही पड़ेगा। These are the required things and but obvious हमें उनका इंतज़ाम यहाँ पे करना ही चाहिए। तो रिक्वायरमेंट के बारे में हम बात करेंगे। तो हमें क्या है, हम अपने घर से स्टार्ट करते हैं तो हमारे पास एक बहुत बड़ा हॉल तो होगा ही होगा, सभी के घर में होता है। तो उस हॉल का यूटिलाइज हम उसको डे केयर सेंटर में कन्वर्ट करने के लिए कर सकते हैं। तो वो हॉल में हमें क्या चाहिए, सबसे पहला ज़रूरी चीज़ है वो आपको वहाँ पे जो मैट होता है, रबर का जो मैट होता है, वो अपने हॉल में पूरी तरीके से फैला दीजिएगा। This is the first requirement and this is the mandatory requirement for such type of business. Why? Because अगर बच्चे गिर जाते हैं तो उनको चोट ना लगे, इसके लिए आपको देखिए बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी आप लेते हैं बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी आप लेते हैं, इसका मतलब क्या है? And the parents are very sensitive about their babies, about their children, right और not? Each and every parent in the world, they are very sensitive about their babies and you are taking responsibility of their children. तो आपको यहाँ पे बहुत सावधानी बरतनी पड़ेगी। तो मैट की ज़रूरत है, आपको वहाँ पे मैट की आवश्यकता है। उसके बाद हम बच्चों के खाने के बारे में जो कुछ भी चीज़ें हैं उनकी हम यहाँ पे रिक्वायरमेंट आपको बता सकते हैं, क्योंकि बच्चे आपके पास सुबह सुबह आठ बजे से लेके रात आठ बजे तक अगर होते हैं तो उनको तीन चार टाइम आपको खाना तो देना ही पड़ेगा। तो उनके खाने के बारे में आपको वहाँ पे सोचना पड़ेगा कि बच्चे क्या खाते हैं, बच्चों को किन चीज़ों के बारे में अट्रैक्शन है, किन खाने के बारे में अट्रैक्शन है, किन के बारे में उनको एलर्जी है, आप इनका इन्फॉर्मेशन उनके पेरेंट्स से ले सकते हैं और उस तरीके का चार्ट बना के आप बच्चों को खाना दे सकते हैं। खाने की रिक्वायरमेंट आपको करनी पड़ेगी। नेक्स्ट थिंग, आपको बच्चों को एक्टिव रखना है। बच्चे अगर एक्टिव रहेंगे तभी उनका माइंड शार्प होगा, तभी उनका आईक्यू जो है, बुद्ध्यांक जो है वो बढ़ेगा। तो उनके बारे में आपको बहुत अच्छी तरह से ख्याल करना पड़ेगा। तो what are the required things for such type of activities? अगर बच्चों को ड्राइंग करवानी है तो उनके लिए आपकी जो आवश्यक चीज़ें हैं वो वहाँ पे आप जुटा सकते हैं। खेलने की चीज़ें आप वहाँ पे जुटा सकते हैं। So these are the required things to build up activities in the children. आपको कौन सी कौन सी एक्टिविटीज़ वहाँ पे रखनी है इसकी भी जानकारी आपको रखनी चाहिए। नेक्स्ट थिंग है, छोटे बच्चे हैं जो दिन में सोते हैं, रात में हल्ला मचाते हैं, and that is the part of their parent. तो उनके बारे में हमें ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आपके डे केयर सेंटर में छोटे बच्चे जो दिन में सोने वाले हैं उनके लिए आपको क्रॉलर्स रखना चाहिए, मतलब झूले हम वहाँ पे रख सकते हैं। झूलों की आवश्यकता है छोटे बच्चों के लिए। अगर बड़े बच्चे हैं तो उनके लिए बेड भी हम वहाँ पे बना सकते हैं। And you have to think creatively. आपको वहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से क्रिएटिवली सोचने की आवश्यकता है। उस रूम को आप जितना अच्छा सजा सकते हैं उतना अच्छा आप क्रिएटिव तरीके से उसको, अट्रैक्टिव तरीके से आप उसको सजाइएगा, जहाँ से हम ये कह सकते हैं कि बच्चे उस रूम की तरफ अट्रैक्ट हो सके। And that is the very important thing. अगर बच्चों को अच्छा लगा आपका डे केयर सेंटर तो फिर क्या बात है। तो these are the things which you require to start day care centre. तीसरी बात करते हैं मार्केटिंग स्ट्रेटेजी की। हम अपना बिजनेस जो है उसकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी भी उतनी ही अच्छी तरीके से करना चाहिए। शुरुआत हमने अपने घर से किया है, राइट? तो हमने अपना बिजनेस स्टार्ट किया है, इसकी इंफॉर्मेशन पहले हम अपने सोसाइटी में पहुंचा सकते हैं। जाइए मिलिए उन पेरेंट्स को जो अपने सोसाइटी में है और वो दोनों भी काम पे जाते हैं, मम्मी और पापा दोनों भी काम पे जाते हैं और उनके पास ऐसे बच्चे हैं, तो ऑब्वियसली अगर हमने अपने सोसाइटी में है तो उन लोगों के साथ हमारी जान पहचान तो होगी, एंड जान पहचान के लोगों के साथ बच्चों को संभालने के लिए भेजना ये माँ बाप बहुत ही अच्छी तरह से पसंद करते हैं। तो जाइए अपने सोसाइटी में ऐसे पेरेंट्स ढूंढिए एंड उनको अपने बिजनेस स्टार्ट किया है, इनकी इन्फॉर्मेशन उन तक पहुंचाइए। उसके लिए आप विजिटिंग कार्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Nowadays there are social media platforms, nowadays there are social media like WhatsApp, Telegram. With the help of these things you can also reach to them. But सामने से अगर हम डायरेक्ट टू डायरेक्ट हम अगर बात करते हैं तो उसका इम्पैक्ट ज़्यादा पड़ता है। तो उनसे जाके डायरेक्टली उनसे कांटेक्ट कीजिए एंड उनको बताइए कि इस, इस तरह का बिजनेस आपने स्टार्ट कर लिया है and that is a very good thing. But अभी आपको आपके एरिया में जाना है, तो एरिया में जाने के लिए ट्रेडिशनल मार्केटिंग का स्ट्रेटेजी तो है ही, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि डिजिटल मार्केटिंग का जो स्ट्रेटेजी है वो आपको बहुत अच्छी तरह से समा-, समझ लेना चाहिए। अब डिजिटल मार्केटिंग का स्ट्रेटेजी सुन के आप घबराइए मत, क्योंकि digital marketing is not a very great thing. Okay, ये आपको करने आ सकता है। आपका फेसबुक अकाउंट तो होगा ही, आपका इंस्टाग्राम का अकाउंट तो होगा ही, आप ट्विटर तो यूज़ करते ही होगे। अगर नहीं करते हैं तो जाइए वहाँ पे आप आपका अकाउंट बना लीजिएगा, क्योंकि there are so many people and there are number of people, maximum people they are showing their presence on the internet with the help of such type of social media. Everyone is using social media, they have account on Facebook, Instagram, they are using WhatsApp. So these are the social media and उनका इस्तेमाल हम यहाँ पे अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के लिए कर सकते हैं। अपना खुद का जो बिजनेस है उसके बारे में अच्छी तरीके से हम क्या कर सकते हैं, एक बहुत बढ़िया सा पेज हम वहाँ पे फेसबुक का पेज हम क्रिएट कर सकते हैं। We can use Instagram, Instagram handler का हम वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, ट्विटर हैंडलर, हैंडलर का हम वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। एंड क्या कर सकते हैं, उसके माध्यम से हम इस तरीके से पोस्ट हम वहाँ पे कर, करेंगे कि जो पेरेंट के लिए इंफॉर्मेटिव होगी। आप बच्चों को संभालते हैं तो आपके पास बच्चों के रिलेटेड इंफॉर्मेशन तो होगी ही, तो ऐसी ज़रूरतमंद इंफॉर्मेशन की शेयरिंग आप उस प्लेटफॉर्म के माध्यम से कीजिएगा। ये क्या है? ये एक डिजिटल मार्केटिंग का फनल है। उस फनल में आपको क्या करना है, आपको इंफॉर्मेशन डालनी है एंड वो इंफॉर्मेशन कस्टमर के लिए बहुत ही अच्छी साबित होनी चाहिए। उसके माध्यम से आपका कस्टमर आप तक पहुंच जाएगा, राइट। सपोज बेबी जो होते हैं, चिल्ड्रंस जो होते हैं, छोटे-छोटे बच्चे जो होते हैं, वो क्यों रोते हैं?
उनके रोने के जो रीज़न है वो रीज़न का इंफॉर्मेशन आप वहाँ पे शेयर करिए एंड उसका सॉल्यूशन भी आप वहाँ पे दीजिएगा। अगर वो उनको अगर अच्छा लगे, उनको अगर वो काम में आए तो obviously they will reach to you. अगर उनको डे केयर सेंटर की अगर आवश्यकता है तो वो आप तक ज़रूर पहुँचे, ज़रूर पहुँचेंगे, राइट। तो इस तरीके से हम वहाँ पे काम कर सकते हैं। बहुत अच्छी तरीके से पोस्ट हम सोशल मीडिया पे डाल सकते हैं एंड उस सोशल मीडिया का जो पोस्ट है वो हम बहुत अच्छी तरीके से हम अपने सोशल मीडिया के माध्यम से शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड से, अपने कलीग के साथ, एंड वो उनके फ्रेंड के साथ वो शेयर कर सकते हैं। तो ऐसा हम अपना जो मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है वो marketing strategy we can start with zero investment. Facebook का अकाउंट और फेसबुक का पेज खोलने के लिए आपको कुछ इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है। You can start such type of activities in zero investment. Instagram का अकाउंट खोलने के लिए आपको कुछ पैसों की आवश्यकता नहीं है। ट्विटर का अकाउंट खोलने के लिए आपको कुछ पैसों की आवश्यकता नहीं है। आपको सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन चाहिए। आपके पास बेबी के बारे में इंफॉर्मेशन है, you can you can create very great informative source and you can share that information with the help of social media platform. तो ये हो गया अपना मार्केटिंग स्ट्रेटेजी। हम सोशल मीडिया का यूज़ करके हम अपना जो प्रेजेंस है वो इंटरनेट पे दिखा सकते हैं and we can reach a number of people in your area. Google पे जाके आप माय बिजनेस एक ऐसी एक्टिविटी है वहाँ पे आप आपका बिजनेस रजिस्टर कर सकते हैं। तो आपके एरिया के जो कुछ भी कस्टमर है वो आपके पास आएंगे, आपका प्रेजेंस वहाँ पे दिखेगा। Because nowadays there are parents which are searching, दोनों भी काम पे जाते हैं, इसका मतलब वो पढ़े लिखे हैं and they are not searching in a traditional way, they are searching on internet. They just go on Google and they type which are the day care center which is best in our area, right. तो आपका प्रेजेंस वहाँ पे दिखना चाहिए। तो my Google, my business Google पे जो है वहाँ पे जाइए और वहाँ पे आप आपका बिजनेस का प्रेजेंस दिखाइए, वहाँ पे रजिस्टर कीजिएगा। तो these are the things which we can do to market our business. ये मार्केटिंग स्ट्रेटेजी हम यूज़ कर सकते हैं। इसके बारे में हमने जानकारी ली। अभी हम एक्सपांड करना चाहते हैं। हमने बिजनेस का स्किल सेट डेवलप कर लिया, बिजनेस स्टार्ट कर लिया, उसकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के बारे में भी हमने अभी जान लिया। अभी हम उसका एक्सपांशन करना चाहते हैं। एक्सपांशन करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, अभी हमारे पास बहुत सारे बच्चे आने लगे हैं, ठीक है। हमारा जो हॉल है, हमने जो घर पे सेटअप किया था वो हमें अभी कम पड़ता है। तो हम क्या कर सकते हैं, बाहर जाके कुछ मकान किराए पे लेके वहाँ पे हम उस बिजनेस का जो सेटअप है वहाँ पे कर सकते हैं। अभी आपकी रिक्वायरमेंट बड़ी है, अभी आपके पास कस्टमर भी ज़्यादा आ रहे हैं तो आपको अच्छा सा, बहुत बढ़िया सा यूनिट आपको चाहिए, तो वहाँ पे जाके आप आपका सेंटर खोल सकते हैं। आप ऐसी कुछ एक्टिविटीज़ कर सकते हैं जिसके माध्यम से आप उनके पेरेंट्स को भी खुश रख सके और बच्चों को भी खुश रख सके। बच्चों के लिए तो एक्टिविटी आपको करना ही करना है, बच्चों को एक्टिव रखना ही रखना है, right. And with the help of that you can also make parents very happy. आपको पेरेंट को हैप्पी करना है तो क्या करेंगे, पेरेंट को क्या चाहिए, हमारा बच्चा है हंसता खेलता दिन भर वहाँ पे है, लेकिन पेरेंट के पास वो बच्चा जाता है तो रात में जा, जाने के बाद वो सो जाता है, पेरेंट्स उनके साथ इंटरेक्ट नहीं कर पाते हैं। There are so many reasons and because of that they can not interact with their children. But आप उनकी ये कमतरता पूरी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? आप अगर अच्छा सा कैमरा ले ले और उनके माध्यम से आप उन बच्चों की आप अच्छी सी पिक्चर खिंचवाइएगा, आप उनका वीडियो खिंचवाइएगा और वो उनके पेरेंट के पास पहुंचाइएगा। क्या होगा इससे? इससे ये होगा कि आपका बच्चा वहाँ पे किस तरीके से वहाँ पे माहौल में मिलजुल गया है, वो किस तरीके से खेलता है, किस तरीके से हंसता है, ये देखने के बाद उन पेरेंट्स का दिन बन जाएगा। तो अगर ये आप करते हैं तो ऑब्वियसली वो पेरेंट्स आपके ऊपर रिलाई करेंगे, आपका जो प्रेजेंस है, आपका जो इम्प्रेशन है वो बढ़ेगा और वो दो चार लोगों के पास जाएंगे कि this is the day care centre which are taking our children very carefully, right. तो इस तरीके की एक्टिविटी हम कर सकते हैं। अभी हमारा जो बिजनेस है ये इन सारी एक्टिविटी के माध्यम से बहुत बड़ा इम्प्रेशन क्रिएट कर लिया है उन्होंने। तो हम क्या करते हैं, हम अपनी फ्रेंचाइजी भी अभी क्रिएट कर सकते हैं। We can start different different centres in different different area, different different localities in the city. हम बहुत बड़ी तरीके से हम अपना एक्सपेंशन कर सकते हैं सेंटर्स खोल के, हम अपनी फ्रेंचाइजी भी दे, भी दे सकते हैं। तो इस तरीके से हम अपना बिजनेस अगली लेवल तक ले जा सकते हैं। तो ये हमारा जो यूनिट है ये घर से स्टार्ट होके हम फ्रेंचाइजी की तरफ जाते हैं। फ्रेंचाइजी कैसी बनाते हैं, फ्रेंचाइजी कैसे देते हैं, इसकी इन्फॉर्मेशन हम अगली वीडियो में लेने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है। यहाँ पे सभी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश अगर करेंगे तो एक डेढ़ घंटे का ये वीडियो बन जाएगा, तो हमें यहीं पे रुकना चाहिए। तो ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी एंड अगर अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा जिनको ये बिज़नेस करने की इच्छा है और जो ये बिज़नेस करना चाहते हैं। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा and hit the bell icon to get update on time to time. ठीक है, तो thank you very much for watching this video till the end. Have a nice day. जय हिंद।